नमस्कार दोस्तों सौगत है आप सभी का इस चैनल पर दोस्तों सभी पेंसन भोगियों के लिए इंपोर्टेंट खबर निकल कर आ रही है तो दोस्तों खबर को जानेंगे उससे पहले आप इस वीडियो को लाइक चरूर कर दीजे और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बिल आइकन को दबा दीजे तो चलिए फ्रेंट्स खबर की और चलते हैं पेंसन भोगियों ने पियम मोदी से डिय और डियार को लेकर किया अग्रह भारतिय पेंसन भोगियों ने केंदर सरकार के करमचारी और पेंसन भोगियों के महंगाई भत्ते और महंगाई राहत का ब गरुत्री को 30 जुन 2021 तक रोग दिया था इस साल जुलाई में सरकार ने 1 जुलाई 2021 से डिये और डियार को बढ़ा कर 28 पीसिदी कर दिया इसका लाप के अंदर सरकार के 48 लाग करमचारी तथा 65 लाग पेंसन भोगियों को मिला है एक जनवरी 2020 से 30 जुन 2021 तक डिये की दर 17 पीसिदी थी सरकार ने केंदर सरकार के करमचारी तथा पेंसन भोगियों के लिए डियो डियार का कोई बकाया जारी नहीं किया था पधान मंत्री को लिखे पत्र में B.E.M.S. ने कहा आप से इस मामले में हस्तचेप करने का अग्रह किया है आप वित्र मंत्राले को 1 जनवरी 2020 से 30 जुन 2021 की योधी के लिए रोके के डियो डियार को जल जारी करने का निर्देर दीजिए मंच ने कहा कि D.E.R. के भुकतान का उद्देश सिफ करमचारियों तथा पेंसन भोगियों की जीवन आया अपना की लागत में बढ़ उत्री की भरपाई करना है अब जब कि यह लागत बढ़ चुकी है करमचारियों पेंसन भोगियों के इसका बुकता नहीं करना अनुचित होगा पेंसन भोगियों को है पैसे की जरूरत पत्र में कहा गया है कि जादा तर पेंसन भोगी बड़ी उमर के लोग है ऐसे में उन्हें चिकिसा के लिए पैसे की जरूरत होती है साथ ही COVID-19 की संकर से ज़्यादा तर चीजों के दाम दुगने हो चुके है ज़्यादा तर पेंसन भोगियों की आई इतनी होती है कि वेसिर अपना आधा बेड भर सकते है मंच ने कहा इस बात में सक नहीं कि देश वित्ते संकर से जूज रहा है आशा करती हो कि यह वीडियो आपके लिए हैलफुल होगा अगर यह वीडियो आपके लिए हैलफुल है तो प्लीज ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सस्क्राइब करना ना भूले